ये आकाश्मानी है, प्रस्तुत है कारिक्रम सुर्खियों में, इसके अंतरगत सुनिए, निर्वाचन आयोग के मतदाता जागरुपता धियान और आम चुनाव दोहजार चौबिस के पहले दो चरणों में हुए मतदान पर चरचा, इसमें भाग ले रही है निर्वाचन आयो के पूर्व महानी देशत अक्षे राउट कारिक्रम का संचालन कर रही है, विभूती मिश्र। इसमें 86,145 की वोटिंग हुई, तो और इसी में लक्षदीप में जो है सबसे अधिक रहा और उसके बाद से लेकिन बिहार में हमने सबसे कम फिर्वी मतदान उन्साथ रसमलब 265 का देखा, आप इसको किस तर देख रहे हैं? और देखिए मैं ये मतदान तो एक्षद मतदान भी हिसाथ कमादा हूँ, और आप अगर मतदान की जो नंबर से जब से इलेक्षन की प्रतिया चुरुआ है, तो मतदान की जो परसेंटेज है इंडिया में, तो बहुत अच्छा नहीं रहा है, कभी बीच इसकी में कुछ बड़े रचनाए हुए है, ये इसकी सामने सब मतदान की जो परसेंटेज है वड़ा बढ़ा है, लेकिन 45, 50, 55, कभी 7, कुछ तरगा परसेंटेज रहा, और इसी हिसाब से, आप देखें कि ये 16 परसेंटेज का बात आपने कहा, वो एक अच्छा मतदान माना जाए, कभी-कभी ऐसे एक इंप्रेशन हुआ है, इसे जिसे कि ये मतदान बढ़ा घट दिया, इसमें इंप्रेशन बढ़ रहा है, क्योंकि इसलिए 2014 और 2019 आज चरके, इलेक्शन कमिशन में कुछ ऐसे इनिशेटिव दिये हैं, जिसका एक मुक्षा इनिशेट हैं, स्वी, systematic voters education and electoral participation, जि और voters को जोड़ने के लिए स्काइट महस्पुण रहा किये गए, इससे नतीजा यह हुआ, कि 2014 में 8% का improvement होकर, इसकी 6.4% का voting हुआ, 44%, उसके बाद उसके 1% बढ़कर, 2019 में 60.4% हो गया, तो उसी हिसाब का अगर देखा जाए, और यह जो भेज वहा किया, और देख दूटाड ही हो चुआ है, जिसमें जो percentage रहा, इसकी corresponding percentage 2011 के इसाब से, फूरा साथ कम जिसे लग रहा है, लेकिन मुझे यह सोस्क मत्दान लग रहा है, और यह अच्छे percentage मुझे से, इसलिए लग रहा है, कि 46% आपकर, दुनिया की voting की turn-out की इसाब से देखे और अपना देख की पुरानी turn-out की इसाब से देखें, तो अच्छे turn-out माना ही जाएगा, यहां उसी तरह दूसरे चरन के मद्दान में बहुत थोड़ा ही सही, लेकिन हमने उसमें एक सुधार देखा, और जहां तक आप कहा रहे हैं, कि इसमें कहीं से कोई असंतोस वाली बात नहीं है, लेकिन कुछ जगहों पर हम देखते हैं कि काफी, जो मद्दान पकिशत हैं, वो काफी ऊंचे चले जाते हैं, और कहीं पे कम रह जाता है, जिसे पहले हमने लखशदीद की और बिहार की बात की, लखशदीद में सब से अधिक, बिहार में सब से कम, दूसरे लेशर ने भी हमने देखा, तो मनिपूल में सब से अधिक मद्दान हुआ, और फिर उत्तरप्रदेश में जो है, वो सब से कम मद्दान देखा गया, इसके पीछे कोई वज़ा देखते हैं आपकास? आपने सही कहा, कुछ जगा में हाई टर्नाउट रहते हैं, कुछ जगा में कम टर्नाउट रहते हैं, ये traditionally भी पाया गया है, जैसे कि मानली के बिहार यूपी में टर्नाउट कोई खास नहीं रहता है, तोड़ी से इंप्रूब होने का जरूर चांस है, और इस बार election में भी ये दिखा गया है, और महाराश्टर और राधिस्तान में भी दिक्कत रहे हैं, कुछ टर्नाउट रहते हैं, जैसे इन और शीज का काफी सारे स्टर्नाउट रहते हैं, आप ने लाक्षा दिबगरे का जितिर्किया वहाँ भी रहता है, आप जैसे कि वेस्ट बंगल बगरा हमें भी काफी तर्नाउट अच्छा रहता है, हेमाचियल में तर्नाउट, 37 डर्नाउट में तर्नाउट, ये तर्नाउट कुछ जगा में अच्छा ही रहता है. लेकिन, ends in commission ने अभी एक जो जो constituency में, assembly segments में, districts में, जो average turnout के पिछे रहे हैं, उहां खास करके plan बनाया गया है कि ओ केछे पिछे नहीं कर रहे कर आगे उभर पाएंगे, ओ इंतिजाम हुआ है, लेकिन आप तरह तरह की चीज़ होता है, एक तरह की देखें, वोतर का turnout जो है, ओ एक political contestation का बात होता है, कौन क्या करता है, लोग कैसे उनके बातों पर मानते हैं कि नहीं, उसके बाद vote करने आते हैं कि नहीं, वो एक रहे है, एक तरह की तरह की participation, जो कि management का intervention होता है, election commission of India की तरफ से, कि लोगों को सूचना तही करते मिले, लोगों का motivation या प्रेरना, इक तरह है, लोग मदाना इस देने के लिए उस्षाहित रहें, और सहुलियत मिले, polling station में ठीक से सब बंदवस्थ हो, उनको voting charge लेने के लिए, electoral registration के लिए difficult नहीं हो, polling का समय ठीक पर हो, जैसे गर्मी का आजकल बात चल रहा है, तो गर्मी में उनको तकलिस काम हो, यह सब सहुलियत की बात, यह सारे चीज इसको मिला कर ही voting कारणा दोता है, जैसे मैं पोलिटिक के बारे में कहा, और यह gust तेए लिए πο morgen के पॉलिएक से सारे तायारियां होते हैं, फिर भी कुछ के आगे रहते हैं, doesे हमारे दू उदाशिम की बात क्र। हम करते हैं, हमें चाहएं। और क्योंकि वो सचाई है, एक है हमारे यूत हैं, जो अचार अचार के उपर हैं, मालगे पिसके निशे हैं, तो वो थोड़ा पिछे रह जाते हैं, वो इतना भोट में बढ़चर का हिसा नहीं लेते हैं, जेसे उनको लेना चाहिए है, मान कर ये वो देश के वविश्चा है, ये सरकार बनाना और लोगों को सुनना, उनका मेन एक काम है, जिम्मेवारी है, अधिकार है, ये पिछे रह जाते हैं, दूसरी है, जो सहर की हमारे लोग हैं, हमारे सहरी लोग जो है, और बन अपाथियर्ट रहता है कि भई, वो बाते हैं तो अच्छे से कर लेते हैं, नहीं समझते हैं ये दोनों आपाथे को Election Commission of India एक बहुत बड़ा थू नियो जिस्थ प्रक्त्रिया से इसको मुकाबला करने के लिए कुशिश कर रहा है और जिसके नतीज़ा आ ही रहे हैं इसे आपने जैसे अभी बताया 66% है टर्नाउट तो अच्छी टर्नाउट है अगर वो 1-2% पिछले इलेक्शन से कम हो जाए तो इसे नहीं मनना चाहिए क्यूंकि आपको ग्लोबली इंडिया की टर्नाउट लेबल ये लेबल जो है अपर मिदिल लेबल में ही आएगा तो आपने राजनिती की बात की और कई सारे कारण होते हैं उदा सीन्ता के और एक बात आपने ये ही जो है कही है कि जो नई पिधी है उसमें उस तरह का आवेरनेस कई बार नहीं दिखता है हम इसे आएंगे एक थोड़ी बहुत चर्चा कई बार मौसम को लेकर के होती है कि भाई बहुत गर्मी थी तो लोग बाहर नहीं निकल पाए बाकी तो सुरक्षा वरा का तो कोई मसला आप तो दिखता नहीं है वैसा आपको क्या लगता है सुरक्षा की मसला को ठेही ही नहीं आएंगे एक जमाने में था पूत आकर दबूत लेकर है जो होते हैं वहां के मसल में जो होते हैं या लॉइन अरडर को अपने हाथ में ले जाते थे आज़े वोटिंग कर लेते थे गाउं को कब्जा कर लेते थे वोटिंग स्टेशन को कब्जा कर लेते थे पुलिंग स्टेशन को वो तो रहा ही नहीं है, पुलिंग, इभी मशीन आ गया और लॉइनर उसको इतना बढ़िया एंफुर्स किया जाता है और पहले से ही ससत्र जो लोगों को लगा के, स्वोर्शस को लगा के इतना तुरुक्सित किया जाता है लेकिन दूतरी बात आपने जो एक अभी मौसम जो है, ये तो सब के हाथ का नहीं है और जब ये तो मौसम एक उपर के देन है, तो मौसम आएगा और हमारे इंडिया की इलेक्शन का टाइमिंग इसा है पहली बार को समर इलेक्शन नहीं हो रहा है, अबिशा ही समर इलेक्शन होता है हमारा नास्मी इलेक्शन इस बार हो सकता है, गर्मी गाभ़े हैं, लेकिन नेएक पॉइंट आपको बताऊँगा भारत की लोक्तंत्र जो है, वो हमारे ऐसे लोगों से विलाकर बना है जो कि गाके गर्मी में खेती में काम करते हैं जो मज़़ूर हैं वो भी जाकर अपना फैक्ट्री और इंडिस्ट्री में काम करते हैं रोज साइड में हासर्स और भेंडर से तकलीब होता है गर्मी होता है लेकिन जाकर वहां काम करते हैं तोयलिंग मासेश जो हैं वो भार्ट के लोगों बनाते हैं और एक ही चीज़ क्यों आएगा जब कि भोड़ देने के बात को तब हम गर्मी का बात जाड़ा करें गर्मी हैं कोई मना नहीं कर रहा है वो तकलिफ है वो मना नहीं करता है लेकिन हम अगर उसको एक अधिकार मानत हैं और देश उसी से ही चलता है अगे प्रिजेंटेशन होता है सरकार बनता है और फिर अपने आप हमारे common choice और common wills हैं जो हमारे खुद राग्य का निज़धारिस होता है क्योंकि सरकारे आती हैं तो हमें ये भोड़ देने के टाइम में सारे तरह सारे समस्चा है तो है यह यह मैं बात कर रहा हूं लेकिन उसमें मैं मोसम को अंडर्माइन भी नहीं कर रहा हूं और खास करेंगे मैं आप तर चीज बताओंगा मैं कुछ दिन पहले के खा कि इलेक्शन कमिशन की सबसे जो उपर में जो कमिशन बैठते हैं वो सारे मुनिस्ट्वाइज कमिशन अग दुनिया बहुत लोगों को बुलाएं और कुछ अगयर इसू के और अपना जो सारे स्टेट की जो इसकी फिलेक्टरल अफसर उनके साफ ही बात किये कि बही गर्मी को खास करके और अपजर्मर्स के साफी बात किये गर्मी से बोटर्स को रहत मिले और आरम से घोट कर पाएं उसका खास करके तैयारी क्या है कैसा होना चाहिए और बलकि वो आई-मडी का टीजी को बुलाएं एल्स मिनिस्ट्रिक आजेंसिस को बुलाएं गर्मी को नजर में रख चाहिए तो काम तो होता है लेकिन उसका एक्शूज नहीं बनना चाहिए ज्यादा इसके बाद भी हमने देखा है कि कई तरह से जो बुजूर्ग हैं वो मतदान हर सिती में हर हाल में करना चाहते हैं वो बूस तक पहुंसते हैं हमने कई बार देखा है कि जो बिवाह के जोड़े हैं वो बिवाह करके सिधे वहाँ पहुंसते हैं कई तरह के हमने से देखे हैं लोगों को जो की हर हाल में मतदान करना ही चाहते हैं वोकि उनका अधिकार है और उनको अपनी पसंद के कासलकार बनाना है, अपने पसंद के पसेदी को उनको चुदना है। आपने पसंद में एक अच्छी बात करें थी, स्विप रिएक्टिविटीज है, जो स्विप गतिवी निया है, उसका इन्फार बिस्ताफ से बचाईए। लेकिन एक चीज जो खलता है कुछ लोगों को, सबको, कि इतना बड़ा हम सबसे लाज़िस डिमोकरसी हैं, तो हमारा लोग भोट क्यों 50-55 तक क्यों लग जाता है, क्यों बासे लोग कहा जाते हैं, जिसे आज की तारी में अगर मानलो 30 करोड लोग भोट नहीं देते हैं, ह हमारा अलरी हमारा कितना करीब-करीब 1 बिलियर या 95 करोड 97 करोड वोटर से हैं, उसमें मानलो लास्ट टाइम भी उससे थोड़ी से कम थे, लेकिन उसमें सबर 60 करोड लोग भोट नहीं देते हैं, या देने ही पाते हैं, क्यों तो फिर हमारा दिमोकरसी का तो खुछ इसमे उसमें हैं कि उसके पात सारे साधन है भोटिंग देने के लिए, या भोटिंग स्टेशन, पोलिंग स्टेशन में सबको सुविदा हैं, यह सबको मिला कि एक स्वीट कारेतरम का एक बना हुआ है, उसमें पाया गया कि चार-पांच कैटेगरी के लोग भोट नहीं देते हैं कोई उनका यह चार बर्द को पाया गया, तो उसमें यह चार बर्दों के उपर काफी फोकस किया गया, लेकिन आज अच्छी बात यह है, यह महिलाओं का जो वोटिंग है, उसमें काफी आगे बढ़ा है, यह सब्सक्रिक से, और आज कल महिलाओं जो है, इलेक्ट्वल बर्कर वाद, जी हाँ, तो जाहिर तोर पे हमने देखा है कि इसके अलवा भी जो चुनावायोग है, वो कई तरीके से, कई परतियोगताओं के तरीके से, मानाज सिंख्छा के तरीके से, कई तरह के काड़िस्प्ले, सोसल मीडिया के तरफ से, नुकर नाटच, कई तरीके स अख्छेराओज जी आपका बहुत सुक्रिया, आपने हमाई शुताओं से महत्पूर जानकारियां साजा की है अभी आप सुन रहे थे निर्वाचन आयोग के मतदाता जागरुपता अभियान और आम सिनाव दोहजार चौबिस के पहले दो चरड़ों में होए मतदान पर सर्चाव इसमें भाग ले रहे थे निर्वाचन आयोग के पूर्व महामी देशर अक्षेर राउट कारिक्रम का संचालन कर रहे थे विभूती मिश्र ये कारिक्रम आकाश्वन के समाचा सेवा प्रभाद द्वारा प्रसुत किया गया इसे आप हमारे मोबाईल अप, News on AIR और यूट्यूब चैनल News on AIR ओफिशल पर रहे सुन सकते हैं इस कारिक्रम के संबंध में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें इमेल या वाट्साप के माध्धम से देश सकते हैं इमेल का पता है airnsttalks.gmail.com और वाट्साप नमबर है 9289094044